प्यारे भक्तों, आज हम भगवान कल्कि के बारे में 10 रोचक बातें जानेंगे। विष्णु पुराण के अनुसार भगवान विष्णु के इस कल्प में कुल 10 अवतार होने हैं, जिनमें से 9 अवतार जन्म ले चुके हैं। अब केवल आखिरी अवतार बचा है जो है कल्कि अवतार। इस अवतार का प्राकट्य इस कल्प के कलयुग के अंत में तथा आने वाले कल्प के सतयुग में होगा। भगवान विष्णु का कल्कि अवतार तब जन्म लेगा जब इस विश्व में पाप अत्यधिक बढ़ जाएगा तथा सनातन मूल्यों का बुरी तरह विघटन होने लगेगा। भगवान विष्णु कल्कि रूपी अवतार में जन्म लेकर इस पृथ्वी पर पुनः सतयुग की शुरुआत करेंगे। आज हम कल्कि अवतार के बारे में 10 रोचक तथ्यों के बारे में जानेंगे। भगवान विष्णु का यह अवतार उत्तर प्रदेश राज्य के चौपाला जिले संभल ग्राम में एक ब्राह्मण परिवार में जन्म लेगा, जिनके माता पिता का नाम सुमति व विष्णुयश होगा। भगवान कल्कि के 3 बड़े भाई होंगे, जिनके नाम सुमंत, प्राज्ञ व कवि होंगे। उनका विवाह मां लक्ष्मी के रूप पद्मिनी से होगा। उनके 4 पुत्र भी होंगे, जिनके नाम जय, विजय, मेघमाल व बलाहक होंगे। एक मान्यता के अनुसार उनका विवाह रमा नामक एक स्त्री से भी होगा। इस स्त्री ने त्रेता युग में वैष्णवी के नाम से जन्म लिया था, जिसने भगवान श्री राम से विवाह की इच्छा प्रकट की थी। तब श्री राम ने अपने एक विवाह वचन को बताते हुए उनसे कहा था कि वे कलयुग में कल्कि अवतार में उनसे विवाह करेंगे। भगवान कल्कि 64 कलाओं से युक्त होंगे, जो श्वेत रंग के घोड़े पर सवार होंगे, जिसका नाम देवदत्त होगा। इनके एक हाथ में तलवार तथा दूसरे हाथ में तीर कमान होगा, जिससे वे दुष्टों का संहार करेंगे। कल्कि अवतार कलयुग के अंतिम चरण में जन्म लेगा, लेकिन अभी केवल प्रथम चरण चल रहा है, इसलिए अभी कल्कि अवतार होने में बहुत समय शेष है। कल्कि भगवान न केवल कलयुग का अंत करेंगे, अपितु वे अगले कल्प की शुरुआत भी करेंगे, जो कि सतयुग होगा, अर्थात धरती से पाप का संपूर्ण विनाश। कल्कि अवतार को दुष्टों के लिए महाविनाशक तथा धर्म की पुनः स्थापना के लिए बहुत महत्वपूर्ण अवतार माना गया है। भगवान कल्कि के पास एक रहस्यमयी तोता भी होगा, जिसका नाम शुक होगा। उस तोते को भूतकाल, वर्तमान काल तथा भविष्य काल का संपूर्ण ज्ञान होगा, जो समय समय पर भगवान कल्कि को जानकारी देता रहेगा। भगवान विष्णु के छठे अवतार भगवान परशुराम कल्कि भगवान के गुरु की भूमिका निभाएंगे। वे ही कल्कि भगवान को अस्त्र शस्त्र चलाने तथा धर्म शास्त्रों की विद्या में पारंगत करेंगे तथा उनका मार्ग प्रशस्त करेंगे।
कल्कि अवतार के बारे में कहा गया है कि वे विश्व के सभी राजाओं को पराजित करके उनका वध कर देंगे तथा सभी अधर्मियों का अपनी तलवार से विनाश कर देंगे। वे इस भूमि पर ही नहीं अपितु समुद्र पर भी राज करेंगे। कल्कि अवतार लेने की कथा हिंदू धर्म से निकले अन्य धर्मों जैन, बौद्ध व सिख धर्म में भी की गई है। उनके अनुसार भविष्य में एक ऐसा अवतार जन्म लेगा जो इस विश्व से पाप का नाश कर देगा। आशा करते हैं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, हो सके तो शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय जय श्री राम।